हेलो दोस्तों, नमस्कार सभी को classes4 You YouTube channel पे आप सभी का फिर से स्वागत है। जनवरी से दिसंबर महीने के important days की सीरीज हमने स्टार्ट कर रखी है और इस सीरीज का ये पांचवा वीडियो है। जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल महीने के important days का वीडियो हमने पहले ही बना रखा है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक है, आप वहां से भी उन्हें जाके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का अपना वीडियो। एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक या मजदूर दिवस मनाया जाता है। शिकागो में एक मई अठारह सौ छियासी से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर श्रमिक दिवस मनाने की शुरुआत की गई थी। उस समय श्रमिकों से बहुत अधिक घंटों तक काम लिया जाता था, इसलिए श्रमिकों द्वारा हड़ताल की गई और मांग की गई कि उनके द्वारा काम करने का समय सिर्फ आठ घंटे हो और साथ ही उन्हें सप्ताह में एक अवकाश भी मिले। इसलिए इस दिन को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक या मजदूर दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट, तीन मई को प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। विश्व भर में प्रत्येक वर्ष तीन मई को प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट, चार मई को कोयला खदान दिवस मनाया जाता है। ऊर्जा के सबसे बड़े स्रोत कोयले की खदानों में काम करने वाले लोगों को उनके स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करने के लिए प्रत्येक वर्ष चार मई को, याद रखिएगा, चार मई को कोयला खदान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट, सात मई को विश्व एथलेटिक डे और रविंद्रनाथ टैगोर जयंती मनाई जाती है। विश्व भर में प्रत्येक वर्ष सात मई को विश्व एथलेटिक डे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य खेलों को बढ़ावा देना और युवाओं को उनके प्रति जागरूक करना है। इसे सबसे पहले नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में आयोजित किया गया था। और अब रविंद्रनाथ टैगोर जयंती के बारे में हम जान लेते हैं। सात मई अठारह सौ इकसठ के दिन कलकत्ता में रविंद्रनाथ टैगोर जी का जन्म हुआ था। यह एशिया के ऐसे पहले शख्स थे जिन्हें प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इन्होंने ही भारत के राष्ट्रीय गान जनगण मन की रचना की थी। इनके जन्मदिन की याद में प्रत्येक वर्ष सात मई को रविंद्रनाथ टैगोर जयंती मनाई जाती है। नेक्स्ट, आठ मई को विश्व थैलेसीमिया व विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। विश्व में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आठ मई को विश्व थैलेसीमिया दिवस आयोजित किया जाता है। थैलेसीमिया एक अनुवांशिक रोग है जो बच्चों को अपने माता-पिता द्वारा प्राप्त होती है। इस बीमारी में खून में हीमोग्लोबिन नहीं बनता है। इसका उद्देश्य है कि लोगों को इस बीमारी के प्रति जागरूक किया जा सके। और आठ मई अठारह सौ अट्ठाईस के दिन International Community of the Red Cross के संस्थापक हेनरी ड्यूनेट का जन्म हुआ था। इसलिए इस दिन को विश्व में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व रेड क्रॉस दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इन्हें याद रखिएगा। नेक्स्ट, ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। भारत में प्रत्येक वर्ष ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस आयोजित किया जाता है। इसको मनाने की घोषणा नाइनटीन नाइन्टी नाइन में पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने की थी। नेक्स्ट, सत्रह मई को विश्व दूरसंचार दिवस मनाया जाता है। सत्रह मई अठारह सौ पैंसठ में अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ की स्थापना हुई थी। इसलिए वर्ष नाइनटीन सिक्सटी नाइन में इस दिन को विश्व दूरसंचार दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई थी। इसका उद्देश्य सूचना और संचार के माध्यमों को प्रत्येक क्षेत्र में आसानी से उपलब्ध करवाना है। इक्कीस मई को राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया जाता है। इक्कीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे के दिन भारत के पूर्व प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी की एक हमले में मृत्यु हो गई थी। इसलिए इस दिन को उनकी पुण्यतिथि की याद में राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष इक्कीस मई को मनाते हैं। इस दिन का मुख्य उद्देश्य आतंकवादी गतिविधियों के प्रति नागरिकों को जागरूक करना है। नेक्स्ट, बाईस मई को विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रत्येक वर्ष 22 मई को विश्व जैव विविधता दिवस को आयोजित किया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों को जैव विविधता के प्रति जागरूक करना और उसके संरक्षण के प्रति प्रेरित करना है। नेक्स्ट, इकतीस मई को तंबाकू विरोधी दिवस मनाया जाता है। विश्व भर में प्रत्येक वर्ष इकतीस मई को तंबाकू विरोधी दिवस मनाया जाता है। इनका मुख्य उद्देश्य तंबाकू से स्वास्थ्य पर पड़ने वाले हानिकारक प्रभाव के बारे में जागरूक करना है। इसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा महामारी के रूप में घोषित किया हुआ है, क्योंकि इसके कारण मृत्यु दर काफ़ी बढ़ गई है। दोस्तों, आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में जून महीने के important days के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।